दिन बंदू दीनानाथ मेरी डोरी तेरे हाथ दिन बंदू दीनानाथ लेले डोरी अपने हाथ दिन बंदू दीनानाथ मेरी डोरी तेरे हाथ दिल बंदू दीनानाथ लेले डोरी अपने हाथ दिल बंदू दीनानाथ मेरी डोरी तेरे हाथ दिल बंदू दीनानाथ लेले डोरी अपने हाथ ब्रह्म ग्यान महान ग्यान मौक्ष मुक्ति का ग्यान इशी ब्रह्म ग्यान को प्राप्ट करके जीव मोप्ष और मुट्व को परवप्दी गूरता है प्रतेक मनुष्य को ब्रम ग्याण परवप्द करना चाहिए क्योंकि मनुष्य योनी 84 लाख शालों के बाद परवप्द होती है बहुत ही कटनाई से प्रमात्मा मनुष्य योनी देखते हैं देते हैं, जीव को अपना उद्धार करने के लिए, जनम मरण के बंदन से छुटकारा पाने के लिए, ये मनुष्य योनी, मनुष्य शरूर, एक नाव है, ये मनुष्य शरूर, एक नाव है, और जो भीतर आत्मा है, जो भीतर आत्मा है, जीव है, वो उस नाव पे बैठा हुआ है, स्वतंत्र है, किन्तु बैठा तो हुआ है नाव पे, किन्तु स्वतंत्र है, और उस जीव के लिए दर वो आत्मा विराजमान है, जो लिप्त है, ना उसका लेना, ना उसका देना, सिर्फ वो द्रिष्टा है, जीव जीव द्रिश है करने वाला है आत्मा में लिप्त है सिर्फ देखने वाली है आत्मा ने अपनी शक्ति दे दी है जीव को जीव जो भी करें वो शोतंत्र है यह मनुष्य शरीर एक नाव है यह हमको जानना होगा यह हमको मानना होगा अगर इस सरीर से चूक गए यह सरीर खतम हो गया प्रबद का बोज धोते धोते इस शरीर को कुछ दुखशान हो गया तो चूक जाओगे दुबारा परोड़ों साल के लिए फिर फस जाओगे अदुगती में फिर कभी कीडे बनोगे कभी मकोडे बनोगे क्या क्या बनोगे कितने दुख सहोगे मनुष्य शरीर सिर्फ मौक्श और मुट्टी के लिए ही प्राप्त है परमाकमा की अरादना उपाशना करने के लिए ही प्राप्त है अपने जीवन की यातरा शफल करने के लिए प्राप्त है ये धिहान में रहे यही ब्रम क्यान है यही महान क्यान है आपके हिर्दे रुकी मंदिर में विराजमान पर ब्रम प्रमेश्वार इश्वर को मैं किर्टिगता करें साथ में जो आपके हिर्दे रुकी मंदिर में ब्रम में विराजमान है हिर्दे रुकी गुफा में ब्रम विराजमान है शर्विकार करें और करम बंदन को काटके आगे की यात्रा शफल करें शफल करें शफल करें ब्रहम ग्यान महा मिंक्यान ओ मततसत ओ मततसत दिल बंदू दीना नाथ लेले दोरी अपने हाथ दिल बंदू दीना नाथ मेरी दोरी तेरे हाथ मेरी डोरी तेरे हाथ मेरी डोरी तेरे हाथ श्वयम के शरूप में श्वयम का दर्सन यही प्रम ज्ञान है यही महान ज्ञान है शिता राम जये शिडाम